ये वाट्स आप एविवन दिस ओफिशर्स एंड यूर वाचिंग ओफिशर्स आर में तो आचुके हैं एक और नहीं वीडियो के साथ में और आज की ये वाली वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं यानि कि आप लोग समझ गया होगे अपल इंडिया के लांज आए मयाँ यानि के आप लोग के लांज के बारे में आप लोग सब्सक्राइब के लें की अगर आगर श एकन के लाईक कर देना है और जहां तक हो सके शेयर भी कर देना, तो चलो बस वीडियो को शुरू करते हैं अब मैं इसे प्राब्लम नहीं बोलूँगा, क्योंकि हो सकता है कि कोई अप्रूवल अभी बाकी हो तो जब तक PUBG कॉर्पेशन को पूरी तरह से ग्रियन सिगनल नहीं मिल जाता तब तक हमें कोई डेट देखने को नहीं मिलेगी लेकिन मैं आप लोगों को कुछ हिंट दे सकता हूं हां, मैं आप लोगों को कुछ हिंट देने वाला हूं आज की वाली वीडियो में तो आप लोग जानते हो कि आज है 25 नवंबर और आज से 2 December यानि कि 1 टूस्तों आप लोग जानते हो कि 2 December को क्या है चलो नहीं जानते हो तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि 2 December को PUBG Corporation मर्ज हो जाएगी Crafton INC के साथ और Indian Pillars का सारा डेटा PUBG Mobile Global से PUBG Mobile India में ट्रांसफर हो जाएगा यानि कि यह जो कुछ बचे हुए process है वो भी खत्म हो जाएगे और मेरे क्याल से अगर कोई approval भी बाकी रहे गया होगा तो वो भी solve हो जाएगा तो फिर हमें PUBG Mobile India या तो उसका release date देखने को मिलेगा या तो PUBG Mobile India हमें direct ही प्लेश्टोर पर देखने को मिलेगा या तो यह भी हो सकता है कि PUBG Mobile India का सबसे पहले trailer है जैसे कि मैंने आप लोगों को और भी leaks में बता कर रखा है तो देखो भाईया अभी मैं आप लोगों को बोल देता हूँ कि अभी question ना करने लगना कि date का है जैसे कि मैंने आप लोगों को बता दिया कि मैं कुछ hint देने वाल कि हम लोग इसको डाउनलोड कैसे करेंगे तो भाईया एक बास सुन लो कि जब यह available हो जाएगा यानि कि launch हो जाएगा तभी आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो वैसे ऐसे नहीं कर सकते ठीक है जो मैं आप लोगों को बता हूँगा तो सबसे बड़ी problem यह ही है कि आप लोगों को इसको डाउनलोड कहां से करोगे सबसे पहले वैसे आप लोग प्ले स्टोर पे डाउनलोड कर सकते हो बिल्कु सिक्योर रहेगा बठा कुछ और भी साइट्स हैं जिनके बारे में आगे आने वाली वीडियो में बता दूँगा आप लोगों को तो बस चैनल पर जूड़े रहो और लोगों को जूड़त जाओ अरे ने नी सुनों एक ये मतलब है ना कि शेखर कर देना ओके और हां सुनों फैम्ली को भी बढ़ाना है तो याद तो हैना क्या करना है जी हाँ सबस्क्राइब कर लेना बैल ऐकन को अलब कर लेना मिलता हूं नेक्स्ट